सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम नई रेसिपी के साथ आ चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हो कि हमने रसगुल्ले बनाए हैं, बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनाया है। तो आप सभी लोगों ने कमेंट किया था अपनी प्रॉब्लम, सभी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रही थी रसगुल्ले में, तो वो सारे प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है मैं इस वीडियो में लेके आ चुका हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और वीडियो को बिल्कुल Halwai style में मैंने बनाया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, बस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिलती रहे।
तो रसगुल्ले बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूध चाहिए। तो दूध यहाँ पे मैंने लिया है, देखिए मैंने सबसे पहले गैस पे पतीला रखा है और उसके बाद हाँ पतीले में दूध उबालेंगे तो उसमें मैंने थोड़ा सा पहले पानी डाल दिया ताकि दूध चिपके ना। तो जब पानी उबल जाएगा थोड़ा सा तब हम उसमें दूध डालेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे डेढ़ किलो दूध लिया है, इससे ज़्यादा कम क्वान्टिटी मैं Halwai style में नहीं बता सकता था, इसलिए डेढ़ किलो दूध मैंने लिया है। कम से कम डेढ़ किलो का तो बनाना ही पड़ेगा मुझे। तो यहाँ पर अब दूध को हमें उबालना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। तो अगर आप लोग नहीं बोलते, बड़ी क्वांटिटी होती, मैं तो इस मशीन में बनाने वाला था दूध और उबालने वाला था। तो अभी मुझे छोटा सा पतीले में उबालना पड़ रहा है दूध। तो यहाँ पे देखिए दूध जो है वो उबल चुका है हमारा। अब इसको हमें फाड़ना है। तो फाड़ने से पहले इसको ठंडा करना ज़रूरी है। तो ठंडा मैंने कर लिया है, देखिए मैं इसको हाथ लगा सकता हूँ, मतलब गुनगुना गर्म होना चाहिए, हल्का सा जो हम पानी पीते हैं ना गुनगुना गर्म, वो उतना गर्म होना चाहिए बस। और अगर सर्दियों का मौसम है तो थोड़ा ज़्यादा गर्म रख सकते हो उससे, गुनगुना से थोड़ा ज़्यादा। तो यहाँ पे देखिए मैंने गिलास में थोड़ा सा पानी लिया है। आप फाड़ने के लिए कुछ भी यूज़ कर सकते हो, विनेगर यूज़ कर सकते हो, नींबू का रस यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास है जो हलवाई यूज़ करते हैं सबसे ज़्यादा, तो ये हमारे पास है, बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। इसको पनीर फाड़ने वाला मसाला बोलते हैं, पनीर बनाने वाला मसाला भी बोलते हैं। मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। बिल्कुल एक चम्मच मैंने डाला है इसमें पानी में, और उसके बाद यही पानी धीरे धीरे करके मैं दूध में डालूंगा तो जो, जो हमारा दूध है वो फटने लग जाएगा। तो दूध को हमने सॉफ्ट पनीर बनाना है। सॉफ्ट पनीर के लिए मैंने बहुत कम मसाले का यूज़ किया है और पानी मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, और वही पानी मैं इसमें डाल रहा हूँ और इसको धीरे धीरे हिलाते रहेंगे। आप हाथ से हिला सकते हो या फिर किसी करछी वगैरह से भी हिला सकते हो। मैंने यहाँ पर छोटी करछी मेरे पास है नहीं, हलवाई में कहाँ होती है आप सभी को पता है। तो देखिए मैं यहाँ पे बिल्कुल हाथ से थोड़ा थोड़ा करके इसको हिला रहा हूँ। तो दूध हमारा फट चुका है, तो काफ़ी सॉफ्ट है। उसको दो तीन मिनट के लिए छोड़ दें और उसके बाद हम इसको छानेंगे। तो छानने के लिए हम वैसे तो कपड़ा यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत कम क्वांटिटी है, इसीलिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ छाननी का। इससे हम दूध को छानते हैं। तो अब पनीर भी छानने का काम आ रहा है हमारे। तो देखिए अब इसका जो पानी है हम अच्छे से इसको दबा के निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है इसको। अब इसको अच्छे से मैश करना ज़रूरी है पनीर को। हाँ, थोड़ा सा मॉइस्चर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ देना इसको, अच्छे से थोड़ा सा मॉइस्चर होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इसको मैश कर लिया है। अब मैश करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करूँगा, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि मैं थोड़ा सा इसमें घी ऐड करता हूँ अच्छे टेक्सचर के लिए, फुलाने के लिए इसको, मतलब फूले अच्छे से, इसीलिए थोड़ा सा घी ऐड किया जाता है, इसका फैट बढ़ जाएगा मतलब।
तो बस अब हम घी अच्छे से मिक्स करके इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। आप चाहो तो फ्रिज में रख सकते हो, वैसे गर्मियों के मौसम में फ्रिज में रखा जाता है, ठंडी का मौसम होता है तब नहीं रखने की ज़रूरत है। तो अब मैंने इसको रख दिया है। अब यहाँ पे देखिए मैं चाशनी बनाने के लिए मैंने पतीला रखा है, वही पतीला वापस धो के मैंने रखा है और इसमें मैं डालूँगा डेढ़ किलो चीनी, मतलब कि जितना हमने दूध यूज़ किया है उतना ही चीनी यूज़ करेंगे और जो जितना हमने चीनी यूज़ किया है उसका फिफ्टी परसेंट पानी यूज़ करेंगे। मतलब कि हमारे पास है डेढ़ किलो चीनी तो साढ़े सात सौ ग्राम मैंने इसमें पानी डाला है। तो अब देखिए, अब इसको अच्छे से उबाल आने तक का हम वेट करेंगे, बीच बीच में इसको हिलाते रहेंगे, मतलब चीनी जल भी सकती है तो इसीलिए हिलाना ज़रूरी है इसको अच्छे से। और अब जब तक उबाल ना आ जाए तब तक हम वेट करेंगे और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें इसमें हम डालेंगे। इसमें वैसे कुछ नहीं डालना है, बस हमने साफ़ करना है इस चीनी को, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा दूध डाल रहा हूँ बस, और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। तो दूध मैंने पहले ही डाल दिया है ताकि जब तक ये उबाल आ जाएगा तब तक इसमें साफ़ होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए जब उबाल आ जाएगा तो दूध फट के ऊपर ऐसे जमा हो जाएगा, मतलब कचरे के साथ जो मैल जैसा होता है वो सारा ऊपर से निकल जाएगा। तो अब इसको उठा के ऐसे फेंक दें और उसके बाद जो हमारी चाशनी है बिल्कुल रेडी। तो यहाँ पे थोड़ा सा हाइड्रो पाउडर मैं डाल रहा हूँ। हाइड्रो पाउडर इसलिए डाल रहा हूँ ताकि और ज़्यादा साफ़ हो जाए, क्योंकि रसगुल्लों को हमने अच्छे से ज़्यादा वाइट बनाना है, तो ज़्यादा वाइट करने के लिए चाशनी का साफ़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब हमारी चाशनी बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो चुकी है, गैस ऑफ कर देते हैं। अब चलते हैं अपने पनीर की तरफ। तो कभी-कभी कुछ लोग मुझे कमेंट करके पूछते हैं कि आप पनीर में कभी-कभी तो कुछ भी नहीं डालते और गरम-गरम ही फाड़ते हो। तो दोस्तों वो spongy rasgulla होता है, स्पॉन्जी वाला गरम फाड़ा जाता है, इसमें ऐड होता है मीठा सोडा, बेकिंग पाउडर वगैरह। तो देखिए मैंने जस्ट एक पिंच मीठा सोडा डाला है और उसके बाद एक किलो जब पनीर होता है तो उसमें एक चम्मच बेकिंग पाउडर डाला जाता है। तो ये हमारे पास तीन सौ ग्राम पनीर है, तो मतलब थर्ड पार्ट, मतलब एक चम्मच का तीसरा हिस्सा मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाला है। और उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको अच्छे से मैश करूँगा। तो देखिए मैंने पानी डाल दिया है। अब इसके पानी के साथ अच्छे से ये बेकिंग पाउडर है रिएक्ट करता है बढ़िया से, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है एक चम्मच। और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे अरारोट। अरारोट और सूजी भी डाली जाती है। तो अरारोट एक किलो जब पनीर होता है हमारे पास बिग क्वांटिटी में, तो एक किलो पनीर में हम डालते हैं सौ ग्राम, तो मतलब कि ये तीन सौ ग्राम है, तो करीब थर्टी ग्राम्स मैं इसमें डाल सकता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने तीस ग्राम अरारोट डाला है, तो मैंने तीन चम्मच यहाँ पे डाल दिया है, तो पूरा हो जाएगा। अब सूजी भी इसमें डालना है तो करीब बीस ग्राम एक किलो में डाला जाता है, तो दस ग्राम या आठ ग्राम ही इसमें डाला जाएगा, मतलब कम आधी चम्मच आप डाल दो, एक चम्मच डाल दो तब भी ये पूरा हो जाएगा। तो देखिए मैंने एक चम्मच सूजी डाल दी है। अब उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं और इसका बिल्कुल अच्छे से डो रेडी कर लेते हैं। जैसे हम रसगुल्ले के डो होते हैं पनीर का, तो बिल्कुल मैंने इसको रेडी कर लिया है अच्छे से।
अच्छे से इसको मिक्स करें, क्योंकि अगर अच्छे से मिक्स ना हुआ तो rasgulla आपका फट भी सकता है। तो मिक्स करने के बाद अब हम इसके जो छोटे-छोटे बॉल्स होते हैं रसगुल्ले के, वो बना लेते हैं, छोटी-छोटी गोलियाँ बना लेते हैं हम इसके। तो जो भी शेप आपको पसंद हो, या लंबे वाले या गोल वाले, जो भी आप बनाना चाहो आप वो बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए गोल ही बना रहा हूँ, क्योंकि गोल हम ज़्यादा सेल आउट करते हैं इसको। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से इसको गोल बनाना है। इसके जो क्रैकिंग्स हैं वो बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, क्रैक नहीं होना चाहिए ऊपर से। जो भी क्रैकिंग्स वगैरह होते हैं वो फट जाते हैं रसगुल्ले, तो इसलिए इन बातों का ध्यान रखें। चाहे टाइम ज़्यादा लग जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बनाना तो अच्छे बनाना। तो बिल्कुल इसी तरह से आपने सारे रेडी कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे रेडी कर लिए हैं सारे। अब इसको हम क्या करेंगे, सीधा चाशनी में डालेंगे। तो चाशनी में डालने के लिए उससे पहले ये देखिए मैंने यहाँ पे बगल में लड्डू बना के रखा है, बाद में इसको बनाऊंगा, पहले ये रसगुल्ले का काम ख़त्म कर लेते हैं। तो ये चाशनी मैंने यहाँ पे गैस ऑन कर दिया है। अब चाशनी में उबाल आएगी, उससे पहले हम यहाँ पे डाल देते हैं रीठे और पानी। मैंने आप सभी को बताया था रीठे को तोड़ के पानी में भिगा के रखना, उसके बाद वही पानी इसमें थोड़ा सा डाल देंगे तो इसमें झाग बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाएगा। तो इस झाग की वजह से जो हमारे रसगुल्ले हैं वो बिल्कुल अच्छे से कवर्ड रहेंगे, अंदर ढके रहेंगे तो अच्छे से बिल्कुल पकेंगे। तो ये रसगुल्ले हमने बहुत सॉफ्ट पनीर से बना रहे हैं तो बहुत जल्दी पक जाएंगे, ऐसे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला। तो रसगुल्ले चाशनी में डालने के बाद आप कम से कम इसको पाँच मिनट तक तो बिल्कुल भी टच ना करें। और हाँ, पहले आप सैंपल एक बार एक पीस डाल के चेक कर लें, अगर वो फट जाता है तो उसमें थोड़ा सा मिक्सचर में अरारोट और डाल लें या फिर सूजी थोड़ा सा और डाल लें, तो वो दोबारा से नहीं फटेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने बिना चेक किए सारे डाल दिए, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस है यहाँ पे, इसीलिए मैंने बिना चेक किए डाल दिया है। अब इसमें हम पाँच मिनट तक बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, अगर टच किया तो ये टूट जाते हैं। तो पाँच मिनट जब हो गए हैं तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी उसमें कड़छी में या फिर जैसे आप घर पे जो भी कड़छी हो दाल बनाने वाली, उससे लेके आप इसको ऊपर से ऐसे घुमा देना है। उसके बाद चेक करेंगे कि हमारे रसगुल्ले कैसे हैं। तो देखिए हमने आप सभी को कितनी बार बताया होगा, हर वीडियो में बताया होगा मैंने कि जब रसगुल्ले पक गए ये तभी पता चलता है जब रसगुल्ले सारे के सारे चाशनी के नीचे डूब जाएं। जैसे कि ये देखिए, तो करीब पानी लगाने का प्रोसेस कभी-कभी एक ही एक से दो बार ही होता है, कभी-कभी तीन बार होता है, कभी-कभी पाँच से छः बार भी पानी इसमें डालना पड़ता है, तब भी वो बिल्कुल नीचे नहीं डूबते हैं। तो देखिए अब मैं यहाँ पे तीसरी बार पानी डाल रहा हूँ और तीसरी बार पानी डालने के बाद यहाँ पे मुझे लगा कि बिल्कुल अच्छे से चाशनी के अंदर डूब चुके हैं हमारे सारे रसगुल्ले, मतलब वो ऊपर फ्लोट नहीं कर रहे बिल्कुल भी, उनका जो 80% से ज़्यादा पार्ट है वो नीचे चाशनी के डूबा हुआ है। तो इसका मतलब कि ये बिल्कुल पक चुके हैं। तो देखिए 80% से ज़्यादा पार्ट इनका डूबा हुआ है नीचे, तो मैंने गैस ऑफ कर दिया है।
तो जब चाशनी के अंदर ये डूब जाएं सारे के सारे तो गैस ऑफ कर दें। देखिए मैं आपको उठा के दिखाता हूँ, फिर आपको समझ आएगा अच्छे से। देखिए मैं दो पीसेस में उठा के दिखाता हूँ। देखिए चाशनी के नीचे बिल्कुल डूबे हुए हैं ये। अब चाशनी के अगर वो ऊपर तैर रहे होते तो इसका मतलब वो कच्चे हैं, और बिल्कुल डूबे हुए हैं तो बिल्कुल पक चुके हैं। तो अब मैंने यहाँ पे इसको गैस बंद कर रखा है, पानी थोड़ा सा और डाल देंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि हमारे जो रसगुल्ले होते हैं वो सिकुड़ जाते हैं बाद में। दोस्तों एंड में अच्छे से पानी ज़्यादा डाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो सिकुड़ेंगे नहीं फिर। और जब आप उसको पानी कम डालते हो तो वो सिकुड़ जाते हैं, क्योंकि चाशनी गाढ़ी होती है तो वो सिकुड़ेंगे। तो अब ठंडे होने के बाद मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो ये देखिए अभी हमारा जो rasgulla है वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, बिल्कुल सख्त हो चुका है, मतलब बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है, सॉफ्ट हमने बनाया। अरारोट अगर आप डालोगे तो रसगुल्ले सॉफ्ट ही बनेंगे। कुछ लोग मैदा यूज़ करते हैं इसलिए बहुत ज़्यादा हार्ड बनते हैं रसगुल्ले। अरारोट से बहुत सॉफ्ट बनते हैं दोस्तों। तो जैसा कि आप देख ही रहे हो यहाँ पे बहुत सॉफ्ट रसगुल्ले बने हैं। एंजॉय कीजिए, घर में बनाइए।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं।